नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, पिछले वर्ष 15 सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण स्टार्ट किए गए थे। सबसे पहले ये प्रशिक्षण एमटी को करने थे, उसके बाद दो से तीन बार इन प्रशिक्षण की डेट बढ़ाई गई, लेकिन अब नए आदेश के अनुसार ये प्रशिक्षण सभी शिक्षकों को करने हैं और इन प्रशिक्षण को पूरा करने की अंतिम तिथि 31/12/2021 डिसाइड की गई है। आज की इस वीडियो में हम सेवारत योग प्रशिक्षण के भाग दो, योगासन के नियम एवं निर्देश तथा योग से पहले सूक्ष्म योग के पार्ट वन और पार्ट टू की आकलन की प्रश्नोत्तरी को करेंगे। इससे पहले भाग एक के पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियो मैं बना चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको भाग एक के दोनों पार्ट की वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे। उस पर क्लिक करके आप भाग एक को पूरा कर लीजिए और फिर इस वीडियो की मदद से भाग दो को पूरा कर लीजिए। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथियों, सेवारत योग प्रशिक्षण को शुरू करने के लिए इस प्रशिक्षण का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जिस पे क्लिक करके आप सेवारत योग प्रशिक्षण को शुरू कर सकते हैं। जैसे ही आप लिंक को टच करेंगे और आपके प्रशिक्षण को स्टार्ट करेंगे तो इस तरह से ये प्रशिक्षण आपके सामने होगा। इसमें भाग एक आओ जाने योग की वीडियो मैं बना चुका हूं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आज हम भाग दो योगासन के नियम और निर्देश तथा योग से पहले सूक्ष्म योग, इसमें भी आकलन की दो प्रश्नोत्तरी दी गई है। पहली प्रश्नोत्तरी है योग पार्ट वन, इस पे हम क्लिक करते हैं। पहली प्रश्नोत्तरी हमारे सामने है, इसमें देखते हैं कितने प्रश्न दिए गए हैं। सबसे पहले देखते हैं, पहला प्रश्न हमारे सामने है, योगाभ्यास करते समय गला सूखे या प्यास लगे तो क्या करना चाहिए? आराम करना चाहिए, एक गिलास पानी पीना चाहिए, एक दो घूंट पानी पी सकते हैं, योगा योगाभ्यास करते रहना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा एक दो घूंट पानी पी सकते हैं। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, योगासन संबंधित नियमों का पालन नहीं करने पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, शरीर पर दुष्प्रभाव पड़ सकता है, कह नहीं सकते, सफल नहीं हो सकते। तो इसका सेकंड ऑप्शन सही है, शरीर पर दुष्प्रभाव पड़ सकता है, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आसन करते समय जमीन पर होना चाहिए, कुछ भी नहीं, खाली फर्श या जमीन, आवश्यकता अनुसार या दरी, आसनी या योगा कारपेट। तो सही बात है, जब हम आसन करेंगे तो दरी, आसनी या योगा कारपेट होना चाहिए, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, योगाभ्यास करने वालों को भोजन में ग्रहण करना चाहिए, तेलीय एवं मसालेदार व्यंजन, मनपसंद भोजन, मांसाहारी भोजन या संतुलित भोजन यथा दूध, सलाद, मौसमी फल, रेशेदार सब्जियां व अनाज। तो हमारा फोर्थ ऑप्शन सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आसन करते समय खान पान संबंधी क्या नियम है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, पेट खाली होना चाहिए, हल्का अल्पाहार ले सकते हैं, आवश्यकता अनुसार खा सकते हैं या तय नहीं। तो इसका सही आंसर होगा पेट खाली होना चाहिए। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आसन करते समय उदर अर्थात पेट संकुचित हो रहा हो, यानी पेट आपका अंदर को जा रहा है, तो सांस भरना चाहिए, सांस छोड़ना चाहिए, सांस रोकना चाहिए या अपनी इच्छा से तय करें। अगर आपका पेट संकुचित हो रहा है तो आपको सांस छोड़ना चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन आपका सही है, इस पे क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, बाईं तरफ आसन करने के पश्चात कोई भी आसन करना, कौन सा आसन करना उपयुक्त होगा? दाईं तरफ भी आसन करना, आगे झुकने वाला आसन, कोई क्रम निश्चित नहीं है, पीछे झुकने वाला आसन। अगर आपने एक बार बाईं तरफ आसन किया है तो उसके बाद आपको दाईं तरफ आसन करना होगा। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आगे झुकने वाले आसन के बाद कौन सा आसन करना आवश्यक होता है? दूसरा आगे झुकने वाला आसन, कोई भी आसन कर सकते हैं, बाईं तरफ का आसन या पीछे झुकने वाला आसन करना चाहिए। जब आपने आगे झुकने वाला आसन किया तो उसके बाद आप पीछे झुकने वाला आसन करेंगे, तो इसमें फोर्थ ऑप्शन सही है, इस पे हम क्लिक करते हैं, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, योगासन के लिए स्थान होना चाहिए किसी भी प्रकार का, समतल, हवादार, प्रकाश युक्त एवं शांत, बंद कमरे में, खुले स्थान पर, सड़क किनारे, शोरगुल वाले स्थान पर। तो सही आंसर होगा समतल, हवादार, प्रकाश युक्त एवं शांत। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, योगासन के नियम एवं निर्देशों का पालन क्यों आवश्यक है?
चार ऑप्शन दिए गए क्योंकि लिखा गया है नियम मानना अच्छी बात है, योगासन का पूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा, योगासन का पूर्ण लाभ प्राप्त करने के लिए। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। इस तरह से इस प्रश्नावली में टोटल टेन क्वेश्चन थे, क्वेश्चन आंसर भी टेन हुए, क्वेश्चन स्किप्ट जीरो। हम सबमिट करते हैं, जैसे ही हम सबमिट करेंगे तो हमारा स्कोर टेन आउट ऑफ टेन हो जाएगा। उसके बाद योग इवेल्युएशन कोर्स पार्ट आपके भाग दो के पार्ट टू की प्रश्नोत्तरी को हम करेंगे। जैसे ही हम पार्ट टू को क्लिक करते हैं तो पार्ट टू हमारे सामने है। देखिए पार्ट टू पे हम क्लिक करेंगे तो इसकी प्रश्नोत्तरी में भी कुल दस प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न हमारे सामने है, तितली आसन सूक्ष्म व्यायाम के क्या लाभ हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पेट की स्थूलता कम होती है, लीवर एवं आंतों की कसरत होती है, एक एवं दो सही है, शरीर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इसका सही आंसर होगा एक व दो सही है। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म यौगिक अभ्यास से शरीर में क्या बदलाव आता है? शरीर स्वस्थ एवं स्फूर्तिवान हो जाता है, शरीर बेकार हो जाता है, शरीर में गति नहीं रहती, शरीर काम नहीं करता। तो इसमें हमारा सबसे उपयुक्त आंसर होगा शरीर स्वस्थ और स्फूर्तिवान हो जाता है। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, इरंजन दौड़ से क्या लाभ है? हाथ व पैरों का दर्द कम होता है, शरीर की स्थूलता कम होती है, शरीर फुर्तीला और शक्तिशाली बनता है, उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, क्या अभिभावकों को भी सूक्ष्म यौगिक अभ्यास कराया जा सकता है? हाँ, नहीं, कभी-कभी। तो इसमें हमारा कभी-कभी सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म यौगिक अभ्यास में किस प्रकार के अभ्यास किए जाते हैं? जटिल प्रकार के व्यायाम, पावर योगा, सरल प्राणायाम एवं हल्के व्यायाम और उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका सही आंसर होगा सरल प्राणायाम एवं हल्के व्यायाम। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म यौगिक व्यायाम को बच्चों के साथ किस प्रकार जोड़ा जा सकता है? खेलों से पूर्ण कराकर, प्रार्थना सभा एवं सांध्यकालीन सभा कराकर, कक्षा में विषयों से जोड़कर या उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म यौगिक व्यायाम को आसनों या खेलों से पूर्ण क्यों कराया जाता है? जिससे उनका शरीर गर्म हो जाए, जिससे उनका शरीर ठंडा हो जाए, जिससे शरीर के सभी अंग गतिशील हो जाएं। एक और तीन उत्तर सही है, तो इसमें हमारा एक और तीन उत्तर सही है, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, कक्षा कक्ष में सूक्ष्म व्यायाम की क्या उपयोगिता है? बच्चों की रुचि जागृत करना, बच्चों का ध्यान एकाग्र करना या उपरोक्त एक और दो सही है। तो उपरोक्त एक और दो सही है, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, वार्म अप क्यों आवश्यक है? रक्त प्रवाह तेज हो जाता है, नर्वस सिस्टम सक्रिय हो जाता है, शरीर के अंग गतिशील हो जाते हैं या उपरोक्त सभी। तो इसमें उपरोक्त सभी सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म यौगिक व्यायाम क्या है? शरीर को स्वस्थ रखने की शारीरिक क्रियाएं, सरल व्यायाम का समूह, संपूर्ण अंगों की गति कराने की क्रिया या उपरोक्त सभी। तो इसमें भी उपरोक्त सभी पे क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। इस तरह से इसमें भी हमारे दस प्रश्न थे, आंसर हमने दस दिए, स्क्रिप्ट जीरो है, सबमिट करेंगे। जैसे हम सबमिट करेंगे तो हमारा स्कोर टेन आउट ऑफ टेन हो जाएगा। इस तरह से यह sevarat yog prashikshan के भाग दो के पार्ट वन और टू की वीडियो थी। नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट भाग तीन की आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। इससे पहले भाग एक की आकलन की प्रश्नोत्तरी की मैं वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप भाग एक को पूरा कर लीजिए और फिर इस वीडियो की मदद से भाग दो को पूरा कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।